अपनी बहतरीन डांस मूव्स एंड शांदर क्योरोग्राफी के लिए बॉलीवूड के कई मूवीज में अपना युगदान देने के कारण जाने जाने वाले डिरेक्टर एंड कोरियोग्राफर रेमो डिसूजा रेमो का जनम करनाटका के शहर बेंगलोर में हुआ दो अपरेल उनिसोचोटर को रेमो के फादर एर फोर्स में शेफ थे इसलिए अपने फादर की जॉब के कारण उन्हें कई राज्यों में रहना पड़ा और अपनी पढ़ाई को पूरा करना पड़ा अपनी सेकेंडरी की प जहां जाकर उन्हें क्रिश्चन रिलीजन के रिचुल्स इतने पसंद आये कि उन्होंने अपना धर्म परिवतन कर लिया रेमो ने आज तक कभी भी किसी से कोई डांस क्लास नहीं ली थी उन्होंने अपने सारे डांस मूव्स माइकल जैक्सन की वीडियोस एंड मूवी से ह की है वह माइकल जैक्सन के द्वार करे गए डांस मूव्स को दोराते फिर अपने खुद के एक्स्टर डांस टेप्स उसमें एड़ करके उसे कोरिग्राफ करते अपनी बारवी की पढ़ाई उन्होंने जाम नगर गुजराद में रह कर ही पूरी करी रेमो का पढ़ाई में ज़्यादा इंटरस नहीं था इसलिए अपनी स्कूलिंग की पढ़ाई पूरी करने के बाद वह मुंबई चले गए लेकिन उनके फादर चाहते थे कि वह एर फोर्स जोइन करें उनके घर में बचपन में पैसों की काफी तंगी रह करती थी इसलिए अपनी फैमली को फइन क्लास की रही टीम ने वहां के एक लोकल कंपडिशन में पहला स्थान हासिल करा उन्होंने अपने बोलिवुड करियर की शुरुआत साल 1995 में आई मूवी रंगीला से गरी जिसके बाद वह एहमद खान के साथ जुड़े एज़ा असिस्टेंट कोरिग्र जिसके बाद वह अ बोलिवुड में टर्नी पॉइंट तब आया जब उनके द्वारा कोलिग्रेफ किया गया सौंग इश्क समूंदर जो की था मूवी कांटे में से काफी हिट साबित हुआ बोलिवुड में एज़ा ड्रेक्टर के तोवपर उन्होंने अपना करियर साल 2011 में शुरू करा मूवी फाल्तू से मूवी ज़ादा हिट तो नहीं रही बट उनके ड्रेक्शन की काफी पशंसा हुई जिससे पहले उन्होंने बंगाली मूवी लाल परिहर कथा को ड्रेक्ट करा जिसके बद रेमो ने साल 2013 की मूवी ABCD को ड्रेक्ट करा जो काफी हिट रही साथ ही ABCD2 को साल 2015 में उनकी लास्ट मूवी रही As a Director Street Dancer 3D जो की काफी पसंद की गई थी रैमो बोलिवूड के साथ TV के कई reality show में भी नजर आ चुके है As a Judge जिसमें उनका डेब्यू ZTV के dance reality show Dance India Dance में हुआ साल 2009 में जिसके बाद वे कई बार D.I.D. में नजर आए साथ ही वे सोनी के dance reality show में भी नजर आए साल 2010 में जलग दिखला जाके सीजन 4, 5, 6 & 7 में And Star Plus के शो Dance Plus सीजन 1, 2, 3, 4 & 5 में रैमो काफी अवार्ट से भी समानित करे जा चुके हैं अपने दुआरा कोरिगरफ किये हुए Dance Moves के लिए जिसमें वे पहली बार अवार्ट से समानित करे गए थे साल 2011 में आई मूवी इंत्यारन के लिए विजे अवार्ट में As a Best Find of the Year के तोर पर जिसके बाद वे समानित करे गए मूवी ये जवानी है दिवानी के सौंग 22 दिल के लिए Screen Awards, Z-Sign Awards International Indian Film Academy Awards And Producers Gil Film Awards For Best choreography वही वे साल 2016 में समानित करे गए थे 63 वे National Film Awards से मूवी बाजराव मस्तानी के सौंग दिवानी मस्तानी के लिए रैमो आज किसी introduction के मोताज नहीं है वे आज जिस मुकाम पर भी है सिर्फ अपनी मेहनत के कारण वे आज कईयों के लिए इंस्पिरेशन है सिर्फ अपनी मेहनत के दम पर रैमो ने रिसेंटली ही कुछ टाइम पहले ही हार्ट अटैक को फेस करा है उन्हें एडमिट करवाया गया है कोकिला बेन होस्पिटल में हम उमीद करते हैं कि वे जल्दी ही रिकवर हो और अपने काम को ऐसे ही आगे बढ़ागर आज के यूद को ऐसे ही इंस्पार करते रहें ताकि ऐसे टैलेंटिड लोग हमारे समाज को ऐसे ही आगे बढ़ाते रहें